नमस्कार साथियों और लिटरेचल लवर्ड्स में आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ एक इस राजवीर आप सभी को मैं बता दूँ कि एक खबर आई है आपके लिए और ये खबर है बाइदो वे न्यूज पेपर के थुरू है खबर ये है कि जो आने वाली वेकेंसीज होंगी प्रवक्तापद की यानि कि PGT लेवल वाली वैसे मैं आपको बता दूँ कि जो TGT लेवल है तो उसमें और लेड़ी बीड लागू किया जा चुका है यूपी में देखिए या किसी अधर स्टेट में देख लीजे या फिर आप चहवे NVS, KVS, DSS भी किसी में भी देखें तो बीड अनिवारे है और अब रही बात की PGT वाले एक्जाम में तो जैसे PGT वाला जो एक्जाम होता रहा है यूपी PGT का हो या फिर राजकी इंटर कालेजों के लिए हो यानि कि जो GIC के लिए होता था तो उसमें BED की अनिवारेता अभी तक नहीं थी लेकिन अब BED की अनिवारेता को हरी जंडी मिलने वाली है आप इस पूरी निउज को पढ़ सकते हैं कि राजकी और असास की सहांता प्राप्त विद्यालव में प्रवक प्रिपरेशन कर रहे हैं इसमें तो अभी कोई दिक्कत नहीं है लेकिन आने वाली जो बैकेंसीज होंगी तो उसमें BED की अनिवारेता हो जाएगी तो जिन साथियों ने अभी तक BED नहीं कंप्लीट किया है तो वो अपना BED समय रहते कंप्लीट करें ताकि आने वाली भर सिच्छक भरती में रास्टी अध्यापक सिच्छा परिसेद यानि NCT की आहरता लागू करने के लिए सासन इस्तर पर मन्थन तेज हो गया है इस संबन्द में बुधवार को शासन में उच्छिस्तरी बैठक होने जा रही है NCT ने 16 दिसंबर 2014 को जारी अधिसूचना में प्रवक्ता भरती के लिए नियुन्तम पचास प्रित्सत अंकों के शाद बीड़ अनिवार कर दिया था केंद्री विद्यालेव में भी PGT प्रवक्ता भरती में बीड आहरता अनिवार है लेकिन NCT की अधिसूचना जारी होने के तकरीबन 8 साल बाद यानि कि 2014 से आज आप देख रहे हैं 2022 सो आप देख रहे हैं कि 8 साल बाद भी UP में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से की जाने वाली राजकी विद्यालेव में प्रवक्ता की भरती और उत्तर प्रदेश माद्यमिक सिच्छा सेवा चैन बोर्ड की यानि कि जो ये UP, TGT और PGT होता है चैन बोर्ड की तरब से सहायता प्राप्त माद्यमिक विद्यालेव में भी प्रवक्ता यानि PGT भरती में B.A.D. की अनिवारता नहीं है इसके लिए दोनों भरतीयों की नियमावली में संसोधन किया जा रहा है तो मित्रो ये आपके लिए नियूज पहले भी में कई बार कह चुका था कि आगे B.A.D. आना अनिवार हो जाएगा क्योंकि नई सिच्छा नीती है वो लागू हो रही है और साथ में UP ही एक ऐसा स्टेट बचा था जहां पर आपको PGT परिक्षा देने के लिए ये कुल मिला करके PGT परिक्षा देने के लिए कि अगला चांस नहीं मिल पाएगा और साथ में अपने B.A.D. के लिए भी अपनी सारे इंतजाम कर लीचे तो ये सूचना मुझे आप तक पहुचानी थी बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का और सभी विद्यारती अपनी अपनी तैयारी में लगे रहे क्योंकि उचित स मैं आने पर आपको एक अच्छा परफॉर्मिंस देना है फिर से मिलेंगे आपसे अगली क्लासेज में और तब तक के लिए नमस्कार रखिए अपना खयाल